कि दिल्ली अपने पीने के पानी के लिए घरेलू उपयोग के पानी के लिए यमुना नदी पर डिपेंडेंट है दिल्ली में जो पानी हम अपने घरों में प्रयोग करते हैं वो दिल्ली के साथ वाटर ट्रीट्मेंट प्लांट से आता है इन साथ वाटर ट्रीट्मेंट प्ल पानी आता है हमारे तीन water treatment plants में वजीराबाद, चंदरावल और ओखिया उसके अलावा दिल्ली में यमना से पानी आता है मुनक कनाल के माध्यम से जिसकी दो सब ब्रांच इसे केरियर लाइंग चैनल और डीएसवी डेली सब ब्रांच मुनक कनाल के दो जो दो चैनल जाते हैं CLC और DSB इससे दिल्ली के सातों water treatment plants में पानी जाता है दिल्ली और हर्याना का जो समझोता है उसकी अनुसार हर्याना को रोज 1050 क्यूसक पानी मुनक कनाल से दिल्ली के लिए छोड़ना होता है अब हमारा डेटा बताता है कि पिछले पांच सालों में जब हर्याना 1050 क्यूसक पानी छोड़ता है तो गर्मी की वजह से और रस्ते में पानी अगर इवैपोरेट हो जाए थोड़ा बिसपर्स हो जाए अ तो मई जून के महीने में 1033, 1040, 1021, 1015, 990, 995, इस रेंज में, यानि 990 से लेके 1040 क्यूसेक पानी तक दिल्ली पहुँचता है, हर्याना 1050 क्यूसेक पानी जब छोड़ती हैं, तो गर्मी के मौसम में दिल्ली में 990 से 1040 क्यूसेक पानी तक पहुचता है, इसको हम मेजर करते हैं बवाना कॉंटाक पॉइंट पे, जहां पे DSB में भी और CLC में भी हमारे फ्लो मीटर लगे हैं, यानि गर्मी के मौसम में भी पानी के एवापरेट होने के बाद भी मिनिममम 995 क्यूसेक पानी हमेशा मुनक कनाल से दिल्ली में आता है, लेकिन पिछले एक हफ़ते में जस समय दिल्ली में सिवेर हीट वेव चल रही है जस समय दिल्ली में पानी की कमी हैं, जिस समय सुप्रीम कोट दिली को अतिरिक्त पानी दिलाने का प्रयास कर रहा है हर्याना ने मुनक कनाल से पानी छोड़ना कम कर दिया है अगर हम अपना डेटा देखने जाएं और यह हमारे मुनक कनाल में डी एसबी और सी एलसी में आने वाला डेटा हम यह देख सकते हैं कि एक जून को मात्र 924 क्यूसेक पानी पहुंचा 924 क्यूसेक्स और एक जून से साथ जून तक यह पानी लगातार कम होता गया है चार जून को यह 924 से 884 क्यूसेक पहुंचा 6 जून को 856 क्यूसेक पहुंचा और आज कल 8 जून हो यह कल 7 जून को मात्र 840 क्यूसेक पानी मुनक कनाल से दिल्ली में आया है तो जो एक हजार क्यूसेक की जगा मात्र 840 क्यूसेक पानी दिल्ली में आ रहा है यानि हर्याना अपना एक हजार पचास क्यूसेक पानी मुनक कनाल से नहीं छोड़ रही है मुनक कनाल से आने वाला DSB का पानी मुनक कनाल से आने वाला CLC का पानी दिल्ली के सातों वाटर ट्रीटमेंट प्लांट्स में जाता है यह वजीराबाद, चंदरावल, ओकला, बवाना, नांगलोई, हैदरपुर, द्वार का दिल्ली के सातों वाटर ट्रीटमेंट प्लांट्स में जाता है यानि अगर CLC और DSB का पानी इसी तरहां से कम रहा तो आने वाले दो दिन में दिल्ली के हर इलाके में पानी की कमी हो जाएगा एक तरफ वजीराबाद पॉंड का लेवल रोज गिर रहा है आज वजीराबाद का लेवल 669.5 पहुंच गया है जब उसे 674.5 होना चाहिए मुनक कनाम में ० sì , जो 1050 क्यूcak पानी हर्याना को छोड़ना है हर्याना पानी नहीं छोड रही है क्यूंगि दिल्ली में सिर्फ और 844 क्यूसेक सफिशाएं कहां जाजा रहा है बाकी पानी अगर हर्याना 150 केसी च्पा पानी छोड रही होती तो पानी कर अरस्ते में गायब हो जाएगा हर गर्मी में मात्र 50 की ऊश्एक का वॉर्ट लॉस यहूं से हो तो ऐसा कैसे हो सकता है कि इस गर्मी में 200 क्यूसेक पानी का वाटर ग्लॉस हो जाए तो अगर 840 क्यूसेक पानी दिल्ली पहुंच रहा है इसका मतलब है कि हर्याना मुनक कनाल में पानी नहीं छोड रही है दिल्ली को उसके हिस्से का पानी नहीं दे रही है मैं हर्याना सरकार से अपील करना चाहूंगी कि हर्याना सरकार पानी पे राजनीती ना करें मैं हर्याना सरकार से अपील करना चाहूंगी कि दिल्ली के हिस्से का पानी छोड़े और मैं केंद्र सरकार से भी अपील करना चाहूंगी कि एक तरफ सुप्रीम कोट दिल्ली को अति तिक निठ के लिए पहुंचे भी और दूसरी तरफ हर्याना जो दिल्ली के हक का पानी है दिल्ली के हिससे का पानी है वह भी दिल्ली को नहीं पहुंचा रहा है तो मैं केंडर सरकार से भी अपील करूंगी कि वह जल्द से जल्द this situation में इंटर्वीन करें मैं आपर यमुना र 50 क्यूसेख पानी छोड़ रही है तो कहां जा रहा है क्यों दिल्ली के एंट्री पॉइंट पर जो बावाना का कॉंटक्ट पॉइंट है जो वहां पर फ्लो मीटर लगा हुआ है वहां पर 7 जून को मात्र 840 क्यूसेख पानी क्यों आया कहां गया बाकी पानी कि आसमान था गया धर्ती फट गई कहां गया वहां फिर सारा पानी जब हर साल गर्मी में अगर आप इशले सालों का डेटा देखिए जैसे मैंने आपको बताया कि एक जून में पूरी गर्मी के बावजूद ऐसा नहीं है कि सिरुस्साल गर्मी पढ़ी है एक हजार चॉवेस क्यूसेख एक हजार अर्थिस क्यूसेख गर्मी के बावजूद दिल्ली पहुंचता रहा है 982 Q6 1047 Q6 1013 Q6 तो ऐसा क्या हो गया कि अगर हर्याना पूरा पानी छोड रही है तो क्यों दिल्ली पानी नहीं पहुच रहा है यह बिलकुल साफ है कि अगर दिल्ली में 840 Q6 पानी पहुंच रहा है हर्याना 900 क्योड़ेक से ज़ादा पानी मुनक कनाल से नही छोड़ रही है तो मैं हर्याना वालों से यही अपील करूँगी कि पानी पर राजिनीती ना की जाए पीने का पानी हर इनसां के लिए ज्ज़रूरी है हर्याना में ये पानी इरिगेशन के लिए यूज हो रहा है दिल्ली वालों को ये पानी पीने के लिए चाहिए अपना धर चलाने के लिए चाहिए खाना बनाने के लिए चाहिए और अब हर्याना दिल्ली के हिस्से का पानी नहीं छोड रही है इरिगेशन में इस्तवाल कर र बढ़े दिल्ली मैं 1000 mgd के पानी प्रड़क्शन पहुंच गया है अगर मुनख कनाल में पानी कल्द सुबह तक नहीं बढ़ा तो दिली के सातों वाटर ट्रीटमेंट अगेश्ट का प्रडक्शन कि लिए सवाल सवाल के लोगों को नीट के एक्जाम पर सवाल है कि अगर उसकी प्रकुर्या पर सवाल है अगर उसकी मार्किंग पर सवाल है अगर पेपर लीक होने पर सवाल है तो एंटी एक transparent investigation से क्यों बच रहा है। अगर कोई गटी नहीं हुई है अगर नीट का ईग्जाम बिल्कुल साफ सुत्रे तरीके से हुआ है, अगर पेपर लीक नहीं हुआ है। क्यों एंटी एंक्वाइरी के लिए पर याब नहीं है अगर सब कुछ ठीक हुआ है तो इंक्वाइरी में दूद कर दूद पानी का पानी हो जाएगा लेकिन जिस तरहां से एंटी ए नीट पर इंक्वाइरी से बच रही है यह दिखाता है कि दाल में कुछ का लागा